आज आपको फ्री में बताऊंगा आपका संपूर्ण भविष्यफल। शाम को सात से आठ के बीच में अपने इसी चैनल पे लाइव आऊँगा और आज आपके बारे में सारी बातें फ्री में बताऊंगा। कौन सा वो नंबर है, किस नंबर पे आपको कॉल करना है, वो मैं आपको बता देता हूं अभी। लेकिन उससे पहले मैं आपको बता दूं कि अगर आप अपने भविष्य के बारे में पर्सनली पे करके जानना चाहते हो अपने जन्म कुंडली और हस्तरेखा के अनुसार, तो आप मुझसे सुबह नौ बजे से लेकर के शाम को छः बजे तक कॉल कर सकते हो, या ये मेरा व्हाट्सएप नंबर है, आप इस पर मैसेज भी कर सकते हो, जिसमें आपको मात्र दो सौ रुपये फीस जमा करनी होगी और आप अपने भविष्य के बारे में सारी जानकारी प्राप्त कर पाओगे। मैं आपको बता दूं कि ये दो सौ रुपये केवल संडे तक है, मंडे से यानी कि 19 मार्च से ये दो सौ रुपये बढ़ के तीन सौ रुपये हो जाएगी। तो अगर आप फ्री में जानना चाहोगे तब तो आज आपको शाम को सात से आठ के बीच में कॉल करना होगा। वो नंबर कौन सा है? वो नंबर भी यही नंबर है जो नंबर आपके स्क्रीन पर में अभी दिख रहा है, seven zero six two seven five seven nine nine six. इसी नंबर पे आपको कॉल करना है, लेकिन केवल शाम को सात से आठ के बीच में ही इस नंबर पे फ्री बताई जाएगी। अदरवाइज आप शाम से सात के आठ के बीच में शनिवार और रविवार के अलावा अगर कॉल करते हो तो आपको कुछ भी फ्री नहीं बताया जाएगा। वो भी कब फ्री बताई जाएगी, कैसे फ्री बताई जाएगी, ये इन्फॉर्मेशन केवल आज के लिए है, आज शाम को सात से आठ के बीच में। लेकिन कल फिर ये इन्फॉर्मेशन चेंज हो सकती है, कल के लिए फिर कल कैसे फ्री रहेगा, कहाँ आऊँगा, क्या कैसे, वो सारी बातें आपको कल फिर मालूम चलेगी। तो चलिए दोस्तों, आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। मुझे उम्मीद है कि आप समझ चुके होंगे कि आपको शाम को सात से आठ के बीच में किस नंबर पे कॉल करना है। एक बार मैं पुनः रिपीट कर देता हूं, अगर आप फ्री में जानना चाहते हो तो आप मेरे number seven zero six two seven five seven nine nine six पर में आज शाम को सात से आठ के बीच में, यानी कि शनिवार सत्रह मार्च को शाम को सात से आठ के बीच में आप इस पे कॉल करोगे और आपको फ्री में बताई जाएगी। वो भी लाइव स्ट्रीमिंग में, अगर आप प्रेजेंट रहोगे चैनल पर में लाइव स्ट्रीमिंग देखते रहोगे तो। और नहीं अगर आप बिना देखे हुए पर्सनली जानना चाहोगे तो भी आप इसी नंबर पे कॉल कर सकते हो, लेकिन वहाँ पर मैं आपको दो सौ रुपये फीस जमा करनी होगी और आपने जन्म कुंडली और हस्तरेखा के अनुसार आप अपने भविष्य के बारे में सारी जानकारी प्राप्त कर पाओगे। चाहे आपकी कोई समस्या ही क्यों ना हो, उसका समाधान क्या होगा वो आपको जानकारी में दे दी जाएगी, बता दी जाएगी। तो चलिए दोस्तों, आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। एक बार फिर से आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you, thank you so much. जय हिंद, वंदे मातरम।